Rahu की ऊंचाइयां देखी, Ketu की गहराइयां भी, कभी खुशी की बजी शहनाइयां और कभी संघर्षों की तन्हाइयां भी। Rahu जिसकी मदद पे आए, कुल संसार के सर उसके सामने झुक जाए। अर्धकाय महावीर चंद्रादित्य विमर्दनम सहिंका गर्भ संभूतम Rahu प्रणाम्यहम। ओम श्री गणेशाय नमः। पलासे पुष्प साकाश तारका ग्रह मस्तकम रौद्र रोधात्मक घोर केतुदम प्रणाम्यहम। ओम रा राहवे नमः। ओम के केतवे नमः। 2020 Rahu और Ketu का राशि Parivartan. Taurus में Rahu, वृश्चिक में Ketu, जो ट्रांजिट 18 महीनों के लिए, डेढ़ साल के लिए करने जा रहा है और अलग अलग लगन पे, राशियों पे ये क्या इफेक्ट करेगा, मैं आज आपको उसके बारे में इसके फल को बताऊंगा। ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, जो भी मैं बारह घरों के ऊपर मैं आपको इफेक्ट दे रहा हूँ, इसके में ब्राह्मण है जो बच्चों के लिए अलग इसका जो प्रोडिक्शन है, फीमेल्स के लिए अलग है और एज इफेक्ट है छोटे से लेकर बड़े एज, जैसे कोई 18 साल का है, वो 28 है, वो 38 है, 48 का है, सबके लिए अलग अलग इफेक्ट है। मैंने अपनी उपाय बताए हैं साथ में ताकि आपको उपाय सभी के लिए इफेक्टिव होंगे। उपाय जरूर कीजिएगा। ये मेन Rahu का जो पूरा ट्रांजिट है, उपाय को मैंने ज़्यादा प्रेफर किया है, ना कि अपने पूरी प्रोडिक्शन के लिए ना। Mesh लगन, Rahu दो में, कुटुंब स्थान, धन स्थान में Rahu, बृहस्पति की जड़ में, उम्र गुजरी मंदिर जो मुफ्त माल खाते, मिले दिल कहाँ फिर जो तू खैरात बांटे। मीन्स कि आपको मंदिर में जाकर लंगर प्रसाद खाने से परहेज होगा। अगर इन केस आपको खाना भी पड़े तो मंदिर के गले में कुछ ना कुछ पैसे डाल के खुद उठा लीजिए प्रसाद, तो कोशिश करके ऐसा ज़रूर कीजिए। और रोलर कोस्टर की तरह जीवन होगा, अप एंड डाउन लाइफ में आते रहेंगे। बैंक बैलेंस में एक बार तो नीचे ज़रूर जाएगा और हो सकता है कि आपकी नींद भी कम हो जाए, आपको प्रॉपर नींद ना आए। और क्योंकि Ketu अष्टम में जा रहा है, Ketu अष्टम में कोई गलत डॉक्यूमेंट साइन करवाता है, कोशिश करके किसी बिना पढ़े किसी डॉक्यूमेंट्स के ऊपर आप साइन ना करें, जो भी पेपर ज़रूर पढ़े। और ये भी हो सकता है कि कुटुंब स्थान में कोई आपके कोई बीमारी के कारण किसी को इमीडिएटली हॉस्पिटल जाना पड़े, आप उसका पता लेने ज़रूर जाइए। आईसीयू के चक्कर लगते हैं बार बार, आप अगर वहाँ पे गए हो आईसीयू में किसी को मिलने के लिए हॉस्पिटल, तो अपने पैसे का कुछ ना कुछ हिस्सा ज़रूर दीजिए वहाँ पे, उनको दवाइयाँ ज़रूर लेके दीजिए। अगर कोई मेडिकल में पर्ची कोई देता है आपको, वो उसके लिए बिल आप ज़रूर पे कीजिए, ताकि आपकी फैमिली में किसी को भी हॉस्पिटल के चक्कर ना लगें। और सफ़ेद धागे में चांदी की गोली गले में ज़रूर डाल के रखिए, ताकि Rahu धन स्थान में आपके बैंक बैलेंस को बढ़ोतरी करे और आपके साथ कोई भी ठगी ना कर सके। वैसे तो Rahu दो वाले वैसे बहुत बातूनी और बहुत तेज होते हैं, उनके साथ कोई इजी किसी को उनको ठग नहीं सकता है। और कोशिश करके सफ़ेद फूल शिवलिंग पे चढ़ाने से मंडे को बहुत फ़ायदा होगा। चंद्र का उपाय यहाँ पे भी मददगार होगा, क्योंकि चंद्रमा से ही Rahu का भूचाल शांत होता है। और Rahu जब दो में आता है, ये तो मैंने खुद मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, एक बार झूले जैसा जीवन जैसे इसको बोला है, आप जो ऊपर नीचे जाता है, स्विंग होता है, उसको आप लीजिए और जिससे ताकि आपके जीवन में स्टेबिलिटी आए। Taurus लगन, हाथी बैठा तख्त पे तो तख्त थर थराने लगा, सूरज जिस घर में बैठा उस घर में ग्रहण आने लगा। अब लगता है आपको मूवर एंड पैकर को पैसे पे करके यहाँ से वहाँ और वहाँ से यहाँ एक बार तो ज़रूर जाना पड़ेगा। और time to renew your credit cards, expiry card जितने भी हैं घर से वो फेंक दीजिए। और जैसे ही आप किसी काम को करने जाएंगे तो मोस्टली मैंने देखा है कि बिल्ली बहुत ज़्यादा रास्ता काटती है, जाते समय कोई बिल्ली क्रॉस करके जाती है, उसको अवॉइड करें। नया टीवी घर में आने वाला है, नई जगह आप शिफ्ट होने वाले हो, और जो चीज़ें भी गत्ते में, बॉक्स में घर में आए उसको ज़्यादा देर तक स्टोर ना करें, क्योंकि उससे आपके जो चलते कामों में विघ्न आ जाएंगे, देरी से होंगे।
और कोशिश करें फेस को अपने दूध से धोएं, जिसकी वजह से आपके कोई परेशानियां न रहे, क्योंकि इसमें आपका ओवर दिमाग चलेगा, अलग-अलग तरह के विचार मन में आएंगे, वहम बढ़ जाएगा, कहीं मेरे को ये ना हो जाए, कहीं मेरे को वो ना हो जाए, जिसकी वजह से अगर दूध से आप फेस और ठोड़ी को साफ करते रहते हो तो ये नेगेटिव थॉट्स आपके मन में नहीं आएंगे। और सूर्य का उपाय तरक्की के लिए सबसे अच्छा है। सूर्य के लिए एक तांबे की थाली में गुड़ और कनक डाल के मंदिर में दान करें, बहुत अच्छा उपाय है। और किसी को गालियां मत निकालें, खास करके अपने फैमिली में किसी भी रिश्तेदार को, अपने बहुत ही करीब दोस्त को जो आपसे बार-बार कुछ पैसों की दरखास्त कर रहा है, आपसे हेल्प मांग रहा है, अगर हो सके तो उसकी हेल्प ज़रूर कीजिए ताकि आपका सूर्य उच्च का हो। और आ, मेरा ये मानना है कि सीढ़ी पर चढ़ने वाला हाथी मददगार, अगर आप ये उपाय करते हो तो आप तरक्की की सीढ़ियाँ जरूर चढ़ोगे।
Rahu जब लगन में आता है तो Rahu is a head, dragon head, उसके नीचे होल है, नीचे उसका धड़ नहीं है क्योंकि धड़ Ketu के पास है। और इसका जब भ्रमण लगन में होता है तो आदमी को भूख ज़्यादा लगनी शुरू हो जाती है। एक जैसा जितना वो खाता है उससे ओवर खाना शुरू हो जाता है वो, जिसकी वजह से उसका वेट गेन हो जाता है। तो क्योंकि उससे तसल्ली नहीं होती एक बार में, उसने दोबारा उस चीज़ को खाना ही खाना है। जंक फूड की तरफ ज़्यादा ध्यान आएगा, पिज़्ज़ा, बर्गर, और कोशिश करके साथ साथ में योगा भी करते रहें अगर आप ये चीज़ें खा रहे हैं तो। थोड़ा सा दूध शिवलिंग पर ज़रूर चढ़ाएं सोमवार को, ताकि चंद्रमा भी शांत रहे। और चांदी की चेन अपने गले में धारण करके रखें। अगर धनाढ्य बनने का शौक़ है, अगर आपकी रुकी रुके हुए पैसे आपको वापस नहीं मिल रहे हैं, तो कोशिश करके आप अगर मिल जाए तो बिल्ली की जेर खाकी कपड़े में बांधकर अगर आप अपनी तिजोरी में रखते हैं तो इससे उसमें लक्ष्मी का वास है, उससे आपके घर में धन की वृद्धि होगी और लक्ष्मी स्थिर रूप में घर में वास करेगी। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है। अगर आप ये उपाय करते हैं तो आपको Rahu की जो लगन में परेशानियों से आपको जूझना नहीं पड़ेगा। रहा भूखा दिन भर कमाई जोड़ होता, भरे खजाने क्या जब रात सोता। Mithun लगन, Rahu द्वादश में, खर्चों का खाना, हाथों जैसे खर्चे, बड़े बड़े लंबे खर्चे, नींद का खाना, बेडरूम का खाना, खर्चों का खाना। Rahu यहाँ पे आके आपको नींद नहीं आएगी क्योंकि लेट सोओगे आप, आपकी नींद नहीं पूरी हो पाएगी और खर्चे इतने बढ़ जाएंगे अंदर अंदर से अनएक्सपेक्टेड मनी खर्च ऐसा होगा जो आपको बिना बरते लक्ष्मी चली जाए, और उसके लिए आपको रोकने के लिए दुनिया इधर की उधर जाए। खाना पकाने और खाने की जगह एक होनी चाहिए। मीन्स किचन में बैठ के खाना खाने से आप जितना मर्जी खर्चा करते रहें, आपके पास पैसा आता रहेगा, इनकम रोटेशन में रहेगी। और सोते समय आपको इजी नींद, बढ़िया नींद आए, उसके लिए अपने बेडरूम में चीनी की बोरी, खंड दी बोरी, सौंफ दी चोरी हमेशा फायदा करेगी। हो सके 24 कैरेट गोल्ड का छल्ला चीची के साथ वाली उंगली में पहन के रखिए। और धुआं बिल्कुल मीन्स जो लोग हुक्का पीते हैं उनके पास फ्री के हुक्के में जो कोल आते हैं वो पीने के लिए वो बिल्कुल मत यूज़ करें, और कोल हो तो घर में रखें ही मत। अगर कोई भी आपको सरकारी टेंशन है जिसमें अड़चने हैं, वो उसके लिए आप 12 किलो कोयले चलते पानी में बहाइए शनिवार के दिन। और लेकिन चतुर्थ भाव का देखना बहुत ज़रूरी है, किसी का मतलब कंसल्ट करके ये उपाय ज़रूर कीजिए। अगर आपको कोई सरकारी टेंशन है, आए दिन राज दरबार में कोई झगड़े हो रहे हैं, परेशानियों पे परेशानियां हो रही हैं, ये उपाय तभी रिकमेंडेशन करूंगा। अदरवाइज़ आप किचन में बैठ के खाना खाइए ताकि आपके खर्चों पे सीमित लग सके और आपके इनकम भी बढ़े उससे। और हो सके तो लाल कपड़े में सौंफ बांध के तकिए के नीचे रखें ताकि आपको नींद अच्छी आए। नींद तभी अच्छी आएगी जब आपको टेंशन नहीं होगी, क्योंकि जब टेंशन होती है तो दिमाग घूमता रहता है, सोते समय भी दिमाग चलता रहता है, आदमी करवटें बदलता रहता है। तो इसलिए लाल कपड़े में सौंफ बांध के रखने से Rahu आपको नेगेटिव इफेक्ट नहीं करेगा, आप अपने टारगेट अचीवर बनोगे, अपने टारगेट अचीव हो जाएंगे आपके। Rahu का ग्यारहवें भाव में भ्रमण, बड़े जोर बदनामी जो सीना जोरी, कसम खा के बेचेंगे सब माल चोरी। मीन्स कि आप कोई भी चीज किसी से छुपा के उसको बेचे मत, चोरी मत बेचें, मतलब चोरी मत करें खास करके। लेकिन Rahu जब 11 में आता है तो ग्यारहवां खाना जो है आपकी इनकम का खाना है, सेविंग का खाना है, आ, उसको बढ़ाने के लिए आपको एक तो आ, सोना पहनना बहुत अच्छा है, गले में सोने की चेन जरूर पहन के रखिए। चांदी का गिलास बहुत अच्छा है, चांदी के गिलास में पानी पीना बहुत अच्छा है आपके लिए। और चांदी के गिलास में पानी आप अपने स्पाउस को भी साथ में वो वो भी पिएं चांदी के गिलास में पानी। और आप बच्चों के प्रति आपको ज़रूर इसमें कोई टेंशन बरकरार रहेगी। पिता की हेल्थ ख़राब हो सकती है, जो एज्ड हैं, जिनके पिता एज्ड हैं, उनके लिए इनको चाहिए कि आ, उनके गले में भी सोने की चेन पहन के रखें। पहले उनको पहनाएं गोल्ड की चेन, फिर ग्यारह दिन वो पहन के रखें, उसके बाद अपने गले में वो चेन ज़रूर पहन के रखें। और सिगरेट जिससे धुआं उठता है, मतलब स्मोक जो ऊपर को उठता है, सिगरेट का दान बहुत अच्छा है। अगर आप भी शौकीन हो हुक्का पीने के, सिगरेट पीने के, तो आप चांदी की पाइप में सिगरेट पिएं, उसमें Rahu का जहर कम होता है, क्योंकि अगर आप धुआं उड़ाते हो तो आपके इनकम का धुआं उठता है, आपके मीन्स पैसे का लॉस होता है। सट्टे का व्यापार, जुआ, सट्टा मार्केट में, इसमें बिल्कुल मत इन्वॉल्व हो जाइए आप, क्योंकि आपके पैसे बहुत लिखे हैं कुंडली में। Rahu इसमें शुक्र की राशि का है, फीमेल्स की तरफ से अट्रैक्शन आपको अपोजिट सेक्स की तरफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा रहेगी। और कोशिश करके आप बाहर किसी को धोखा मत दें, फीमेल्स को किसी के साथ आप चोरी छिपे चैट मत करें। अगर आप चोरी छिपे चैट करते हो आपकी वाइफ को ज़रूर पता चल जाएगा, क्योंकि बृहस्पति का भ्रमण है जो आगे कुंडली में छठे भाव में हो रहा है और शायद उससे कोई बदनामी ना हो, इसलिए आप अपनी स्पाउस को धोखा बिल्कुल मत दीजिए। और केसर का तिलक लगाइए, चांदी के गिलास में पानी पीजिए, Rahu फायदा ही करके जाएगा। यहाँ पे बुजुर्गों का हेल्थ का ज़रूर ध्यान रखिए, पीरियड बहुत ख़राब चल रहा है, समय ख़राब चल रहा है, इस समय कोरोना अभी आगे जाके और बढ़ सकता है, इसलिए आप अपने अमावस के दिन चार सूखे नारियल चलते पानी में ज़रूर बहाइए ताकि घर में बीमारी ना आए। Rahu का दसम भाव में भ्रमण कर्म स्थान में, करे दोस्ती तू हाथी जा राजा, घर का दरवाजा बड़ा रखना अच्छा ही होगा। Rahu जिसके दस में, दुनिया उसके बस में, मीन्स ऐसे लोगों का जो बैठना उठना जो रिलेशन है वो बड़े लेवल के सरकारी अफसरों के साथ होता है। जो अगर कुंडली में हो, अगर जब भ्रमण करता है तो अगर आपके कोई बुरे कर्म किए हुए हैं तो पुलिस वाले इंक्वायरी करने भी आते हैं, पकड़ने भी आते हैं घर में। इसलिए Rahu दस में जिनका भी अभी गोचर में आ रहा है, कोशिश करके एक तो काले नीले रंग से परहेज रखें, वाइट कलर की कैप, धूप में सर नंगा बिल्कुल मत रखें, धूप में सर ढक के रखें। और हो सके तो चलते पानी में आपको मंगल की चीज़ें बहानी, मीन्स मसर की दाल पानी में बहाना और पीतल के लोटे में हल्दी की गांठें भर के नॉर्थ डायरेक्शन में रखना आपके लिए बहुत अच्छा है। और हनुमान चालीसा जरूर पढ़े मंगलवार वाले दिन। और कोई भी अगर आपको डुप्ली डॉक्यूमेंट्स या कोई भी चीज़ डुप्लीकेट आप बिल्कुल मत बनाएं, ताकि आपको कोई आगे जाके फ्यूचर में उसकी कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। और अपने दोस्तों के साथ बैठ के पार्टी करने का टाइम Rahu दस में, मीन्स शनि के घर में Rahu सांप का मन का, और ऐसा इच्छाधारी सांप जो इच्छा रखे उसको पूरी हो। Rahu अगर उच्च का होगा, शनि के इशारे पे Rahu चलता है। शनि को खुश करने के लिए मछलियों की पालना बहुत अच्छी है, मछलियों की सेवा सबसे अच्छी है। ये इसमें Rahu दस में फिशेस को आप फीड करते रहें, कुछ ना कुछ जरूर डालते रहें और आपका कर्म स्थान में Rahu आपको आपका ओहदा बढ़ा के जाएगा।
Kanya लगन में Rahu का भाग्य स्थान में नवम भाव में भ्रमण, बृहस्पति के खाने में जब Rahu आता है तो आपको मर्जी का मालिक बनाता है। सुनते आप सभी को, करते अपने मन की हो। भाइयों से आपको कोई भी आर्गूमेंट्स नहीं होने चाहिए भाइयों के साथ। इस समय एक हफ्ते में एक दिन तो ज़रूर, अगर आप अलग-अलग रह रहे हो तो आप अपने भाई के साथ बैठ के खाना ज़रूर खाइए, उसका आशीर्वाद लीजिए, उसको मीठा ज़रूर खिलाइए। और आपके गले में सोने की चेन, बृहस्पति कायम होना चाहिए, क्योंकि Rahu बृहस्पति की झड़ में बैठ के कई बार बृहस्पति को ख़राब करता है। और आपके एज्ड पर्सन, घर का बुजुर्ग कोई भी, वो आपके साथ में उसके पाँव धो के उसका आशीर्वाद लीजिए। Rahu का भाग्य स्थान में मतलब भाग्य स्लो प्रोसेस में रहता है। जब तक आपके बाल सफ़ेद नहीं हो जाते तब तक आपको जल्दी तरक्की नहीं देता है। तो अगर सफ़ेद बालों वाला बुजुर्ग कोई भी आपके साथ में है, आपके पिता, दादा, और अगर नहीं है तो मंदिर का पुजारी, उसका आशीर्वाद जरूर ले। मंदिर में जाके मंदिर के दहलीजें, मेन जो एंट्रेंस है, पौड़ियाँ, सीढ़ियाँ, वो जरूर साफ कीजिए। और घर की जो मेन दहलीज है, मेन दहलीज को दूध में केसर डाल के रुमाल में लगा के उससे वो दहलीज को साफ करते रहिए, ताकि आपका भाग्य आपका साथ दे और आप आगे बढ़े। और ऐसे में आर्गूमेंट्स मत कीजिए। वैसे Rahu जो नौ में है वो एक कुंडली में पागलों का डॉक्टर, जिसमें हाथ में शफा हो, ऐसा भी लिखा हुआ है। जो किसी की बात पे उस पर आर्गूमेंट्स करा लो, उसको ऐसे बोलेगा जैसे उसने इस की पूरी इस फील्ड की, किसी भी फील्ड के बारे में उनसे पूछ लो, उनको घर बैठे उस फील्ड की पूरी नॉलेज होती है, चाहे उसने कोई किताबें पढ़ी हैं या नहीं है। लेकिन धर्म ईमान का पक्का, लेकिन बेईमानी से कमाएगा पैसे ज़रूर एक बार। या कोई ऐसा काम करने को मिलेगा जिसमें कमीशन मिल जाएगी, किसी को बताएगा नहीं, अपने पास उसके पास पैसे आएंगे ही आएंगे। बाजू का फ्रैक्चर ना हो, कंजकों में खो सके इमली के गोले, केले बांटते रहें और चने की दाल जितनी चलते पानी में बहाते रहेंगे, आपकी सफ़र में कोई दिक्कत नहीं आएगी, रास्ते में कोई रुकावट नहीं आएगी। गले में इन्फेक्शन आना या बाजू में कोई फ्रैक्चर होना, Rahu नौ में और Ketu तीन में मैंने काफ़ी देखा है। या बच्चे को चोट लग सकती है, बच्चों की वजह से आप टेंशन में रहोगे, बच्चों से बच्चों के खाने में Rahu पंचम में गया, तो आप चांदी का हाथी जरूर रखिए। अगर जुपिटर ख़राब कर रहा है तो आपको केसर का तिलक नाभि पे, जीभ पे, माथे पे केसर का तिलक लगाना, सोने की चेन गले में पहन के रखना, और हो सके तो गोल्ड जितना आप गले में पहन के रखेंगे उसका आपको फ़ायदा ही होगा। और अपने बुजुर्गों का आशीर्वाद लेते रहना। सर्वपितृ अमावस, जब भी अमावस आए तो एक पानी वाला नारियल जरूर पितरों के नाम से चलते पानी में बहाते रहें, आपका भाग्य साथ जरूर देगा।